एफिशिएंसी के बारे में बात होगी। तो पैकिंग एफिशिएंसी जो सिंपल सेंटर्ड क्यूब की जो पैकिंग एफिशिएंसी है वो हमने कर ली है और उसकी वैल्यू आई थी 52.4 परसेंट। आज जो हम पैकिंग एफिशिएंसी करने वाले हैं वो है बॉडी सेंटर्ड क्यूब और फेस सेंटर्ड क्यूब की। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, आ, किसी को भी कर सकते हैं यार, आसान जो भी आसान लगे, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं body centred face centred cube की पैकिंग एफिशिएंसी को, ठीक है। तो फेस सेंटर्ड क्यूब एक फ्रेश पेज ले लेते हैं हम बिल्कुल, और ओके, तो packing efficiency of face centred cube ये है हमारे पास फेस सेंटर्ड क्यूब। डायग्राम कैसा होगा? डायग्राम बड़ा, बड़ा सिंपल, आपको इस तरीके से डायग्राम बना लेना है। यहाँ पर फेस सेंटर्ड क्यूब के लिए दिस वन, दिस वन और इस तरीके से ये हो गया। अब सभी के फेस तो दिखा ही नहीं सकते ना, तो जो दिखा सकते हैं वो इस तरीके से दिखा सकते हैं। ये एटम है आपका कॉर्नर पे, ये एटम है आपका कॉर्नर पे, और ये बीच में जो एटम है आपका, ये आपका है फेस पे। तो इस एटम को मैं बना रहा हूँ, ये एटम है आपका फेस पे। तो ऐसे डायग्राम बनाना कोशिश करना कि तीनों एटम जो है वो बराबर साइज के ही बने। और यहाँ से अगर आप देखोगे, इस लाइन को मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, ये लाइन जो है वो फेस पे ड्रॉ की गई लाइन है जिसका सेंटर ये है, ठीक है। तो इस लाइन में ए बी सी में, इसमें ए बी सी में तो बता सकते हो आप कि जो ए सी है वो क्या है, ये 90 डिग्री का एंगल है, तो जो ए सी है वो क्या है, हाइपोटेनिस, ये हाइपोटेनिस है, बिल्कुल हाइपोटेनिस है। तो यहाँ पर हम पहला काम क्या करेंगे, ए और आर का रिलेशन हम करने वाले क्या हैं, हम करने वाले कुछ ये हैं। आज, आज हम पैकिंग एफिशिएंसी जो है वो इस तरीके से निकालेंगे। Packing efficiency is equal to volume of कितने स्फीयर लिखूं भाई मैं, number of atoms occupy inside the unit cell in case of face centred cube कितने होते हैं बताइए, कितने स्फीयर्स लिखूं, नंबर ऑफ एटम्स। शौर्य, केशव बिल्कुल करेक्ट है, आंसर है फोर। अमित बिल्कुल करेक्ट है, तो ये है वॉल्यूम ऑफ फोर स्फीयर।
divided by volume of cube, ये वॉल्यूम ऑफ क्यूब है इनटू में हंड्रेड, ठीक है। अब ये हम ये वॉल्यूम ऑफ फोर स्फीयर चलो लिख लिया हमने कैसे, फोर इंटू में four by three pi r cube, right, volume of cube edge cube into में हंड्रेड। लेकिन जब तक ये एज की वैल्यू आर की टर्म में आएगी नहीं तो हमारे क्वेश्चन कैसे करेंगे, इम्पॉसिबल है। तो हमारा जो काम है वो है ए और आर का रिलेशन निकालना। तो यहाँ हम ए और आर का रिलेशन निकाल, निकालने के लिए ट्राई करेंगे अभी हम। तो in triangle A B C you know very well, uh, ninety degree है बी पर। इमेजिन करो थ्री डायमेंशन क्यूब को, ठीक है, तब आपको ये लगेगा। तो A C square is equal to A B square plus में बी सी स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर ए सी स्क्वायर को हम फाइंड आउट करने वाले हैं। तो ए बी स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, देखो ए बी क्या है, ए बी तो इस क्यूब की एज है, इस यूनिट सेल की एज है। ये ए की क्यूब, बी सी क्या है, ए की स्क्वायर, और बी सी क्या है, ये भी एज है, तो ये ए स्क्वायर हो गया। तो यहाँ हम बोल सकते हैं A C square is equal to two A square. अब यहाँ पर A C is equal to root two A square, तो आंसर क्या आ जाएगा, ए रूट टू। ये आपका ए सी की वैल्यू आ गई ए रूट टू। कई बच्चों के दिमाग में ये भी चल रहा होगा, यार हमने सिंपल सेंटर्ड में दोनों एटम आपस में टच करके ए इज इक्वल टू क्या लिख दिया था, टू आर लिख दिया था, हम यहाँ नहीं लिख सकते A is equal to two R. तो जस्ट इमेजिन कि जब आप इसको जूम करेंगे, कल आपने वीडियो देखी थी इसकी लाइव, तो जूम करेंगे तो क्या ये एटम ये एटम के आपस में टच में था? नहीं, क्योंकि बीच में फेस सेंटर पे भी एटम आ गया ना। तो जूम करोगे ना तो ये एटम आपस में एक दूसरे को टच नहीं करेंगे, इसीलिए हम A is equal to, uh, two R नहीं लिख सकते। <clears throat> ठीक है, कल की क्लास में एक आपने वीडियो देखी थी, उसमें आपने देखा था कि जो फेस सेंटर्ड पे होते हैं और जो बॉडी सेंटर्ड पे होते हैं उनमें जूम करने पर कॉर्नर वाले एटम्स आपस में टच नहीं करते। ठीक है, तो यहाँ आ गया आपका A C equal to A root two. अब ए सी में ये आर है, ये आर है, ये आर है और ये आर है, तो ए सी की वैल्यू और क्या है, A C is equal to क्या है, अ, यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो ए रूट टू है, और ए सी को हम क्या लिख सकते हैं, फोर आर भी लिख सकते हैं, तो ए रूट टू। तो यहाँ जो रिलेशन आया वो आया A is equal to four R by root two. और ये कल की क्लास में भी मैंने बताया था, एक ऐसा रिलेशन आएगा जहाँ पर A is equal to four R by root two होगा। क्या कोई बच्चा बता सकता है बॉडी सेंटर्ड में रूट टू की जगह क्या आ जाएगा? देखते हैं मेमोरी पावर। बॉडी सेंटर्ड में रूट टू की जगह क्या आ जाएगा? बहुत बढ़िया अमित, बिल्कुल ठीक है। केशव ठीक है, क्या बात है। अमन ठीक है, square root, root three आ जाएगा बॉडी में, ठीक है ना, बॉडी में रूट थ्री आ जाता है। ओके, तो कंटिन्यू करते हैं इसके आगे। यहाँ पे, अ, आने के बाद अब ए और आर का रिलेशन हमारा निकल चुका है, हम यहाँ रखेंगे इसको, अ, फोर फोर जा sixteen by three pi R cube, और ए और आर के रिलेशन के साथ यहाँ आ जाएगा four root, sorry, four R by root two का होल क्यूब इंटू में hundred, and after calculation the percentage will be seventy four percent. तो ये आसान सी एक डेरिवेशन थी, ठीक है। और यहाँ पर एक लाइन में आपको ये भी लिख देना है कि number of atoms occupy, number of, number of atoms occupy inside the unit cell is equal to Z is equal to कितने होते हैं इसमें, फोर होते हैं, ठीक है, यहाँ भी लिखना है। और उसके बाद तो आपको सारा प्रोसेस पता ही है किस तरीके से। एक और चीज मैं पहले से ही क्लियर कर दूं अच्छी तरह से हाईलाइट करके, अ, रेड, कि यहाँ पर हमेशा याद रखना जो भी फेस डायगोनल होता है ना, इसको बोलते हैं क्या, फेस डाय, एसी को क्या बोलते हैं, एसी का दूसरा नाम क्या है, this is called face diagonal. और एवरी टाइम फेस डायगोनल की जो वैल्यू होती है ना, हमेशा क्या होती है, ये देख लो, A root two. Every time face diagonal जो होगा वो ए रूट टू होगा। और ये बात जो अभी मैंने लिखवाई है ये नीट के क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत हेल्पफुल होगी। मतलब नीट का क्वेश्चन अगर दो मिनट का है ना, तो हम इस बात को रिलेट करके उस दो मिनट के क्वेश्चन को ट्वेंटी सेकेंड के अंदर सॉल्व कर देंगे, कितना टाइम बच जाएगा। तो फेस डायगोनल का याद रखना क्या होता है, ए रूट टू। इसी तरह से बॉडी डायगोनल जो होता है वो क्या होता है, ए रूट थ्री, ठीक है ना, जो अभी हम करने जा रहे हैं। बॉडी डायगोनल जो होता है वो होता है ए रूट थ्री। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपना बॉडी डायगोनल की डेरिवेशन को, जिसकी पैकिंग एफिशिएंसी होती है। चलो बिना चीटिंग करे बताना बॉडी डायगोनल की पैकिंग एफिशिएंसी कितनी होती है विदाउट चीटिंग। <clears throat> बहुत बढ़िया केशव, युग खत्री बिल्कुल ठीक है, ओम शुक्ला ठीक है, नितिन पाराशर ने फोर कही है, फोर, फोर क्या है भाई, शौर्य फोर रूट थ्री नहीं, मैं कह रहा हूँ पैकिंग एफिशिएंसी होती है सिक्सटी एट परसेंट। चलो खेलते हैं बॉडी सेंटर्ड क्यूब के लिए। तो यहाँ बॉडी सेंटर्ड क्यूब का भी एक नीट एंड क्लीन डायग्राम बनाने की कोशिश करना। ये है आपका बॉडी सेंटर्ड क्यूब।
इसको इससे, इसको इससे, इसको इससे और इसको इससे ऐड करेंगे। फ्रंट फेस दिखाई दे रहा है, फ्रंट फेस, चलो मैं दिखाता हूँ फ्रंट फेस कहाँ है। ये होता है फ्रंट फेस। अच्छा, फ्रंट फेस का अपर राइट कॉर्नर कौन सा होता है, मैं वो दिखाता हूँ। फ्रंट फेस का अपर और राइट कॉर्नर ये होता है, यहाँ बना दो एटम इस तरीके से। Similarly back face, back face कौन सा होता है, चलो मैं दिखाता हूँ। ये होता है आपका बैक फेस, पीछे वाला फेस, और इसका लोअर लेफ्ट कॉर्नर, तो लोअर लेफ्ट कॉर्नर हो गया ये वाला, और यहाँ भी लग गया एटम ऐसे। और बिल्कुल बॉडी के अंदर, बॉडी के अंदर, within the body, within the unit cell एक एटम जो होता है वो ऐसे लगता है। This diagram is called body centred cube. यहाँ पर ये तीनों एटम एक दूसरे से टच में हैं और इसको अगर मैं ड्रॉ करूं तो इस लाइन को बोलते हैं बॉडी डायगोनल, राइट। ये आर है, ये आर है, ये आर है, ये आर है, ये होता है बॉडी डायगोनल। अब फिर से मैं लगा देता हूँ, यहाँ पर ए है, ये बी है, ट्रायंगल पूरा करने के लिए इसको तो ज्वाइन करना ही पड़ेगा, ये सी है, तो ये ए बी सी। क्या कोई बच्चा बताएगा बी सी क्या है? यहाँ पर जो बी सी है वो क्या है? नहीं भाई, मैं पूछ रहा हूँ बी सी क्या, व्हाट इज बी सी? जो ए बी है ये तो आपका चलो रूट थ्री है, because this is body diagonal. Body diagonal की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री, अभी भी मैंने बताई है। वैसे ही मुझे बताओ सी बी, ये बी सी जो है ये क्या है, व्हाट इज बी सी? काश कोई कोई बता दे। नितिन पारस सर ने बहुत बढ़िया एफर्ट लगाया, सही है। केशव बिल्कुल करेक्ट है, क्या बात है केशव, गुड गोइंग। अमित दैया बिल्कुल करेक्ट है। अमन बहुत बढ़िया, अमन ये भी ठीक है। बाकी युग दीक्षा <clears throat> इन्होंने कोशिश अच्छी की है, बहुत बढ़िया। ओम, दिव्या, ईशान, ईशान, अ, भी ठीक है। ये बीसी जो है भाई ये होता है आपका क्या, फेस डायगोनल, ये फेस है। तो मैं अब एक एक करके देखो पूछता हूं आपसे, ए बी क्या है, this is body diagonal. BC क्या है, this is face diagonal. AC क्या है, <clears throat> कोई बता सकता है एसी, व्हाट इज एसी? एसी के बारे में क्या बोलोगे भाई? बहुत बढ़िया, केशव करेक्ट है, अमित करेक्ट है, नमन करेक्ट है, युग करेक्ट है, अमन करेक्ट है, नमन करेक्ट है, आर्यन करेक्ट है, ओम शुक्ला भी करेक्ट है, एज है, ये एज है। सो ए सी एज है, बी सी फेस डायगोनल है और ए बी आपका बॉडी डायगोनल है। और मैंने पहले ही एक बात बता दी आपको, एवरी टाइम बॉडी डायगोनल की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, root three A every time. तो चलो रूट थ्री ए होती है, ये तो आपको क्या करना है, हमेशा की तरह से वहां भी है, रजिस्टर के टॉप पे इसको लिख लो, ठीक है, ये अच्छी तरह याद कर लो, बहुत काम की चीज है और देखना कितना यूज करेंगे हम इसका। अब देखना in triangle A B C, in triangle, यहाँ लिख देता हूँ यार, डायग्राम भी दिखता रहेगा। In triangle A B C, ये ए बी सी है, इसमें अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको करना है ए बी स्क्वायर, जो कि एक क्या है, आप अपने रूम में इमेजिन करना, अब आपको पता लगा, एक कोने से अपर कोने को जोड़ के देखना, बॉडी डायगोनल बना के देखना, तो आपको पता लगेगा दिस इज हाइपोटेनियस। तो A B square is equal to B C square is equal to A C square, sorry plus A C square. तो राइट एंगल कहाँ था, यहाँ था। अब बी सी स्क्वायर, कोई मेरे को बताएगा बी सी की वैल्यू क्या होती है? कोई भी वैसे नॉर्मली बता दो यार, ना, ना बता पाओ वो भी ठीक है। बीसी की वैल्यू क्या होती है? बहुत बढ़िया Amit, Amit Daiya, you are going very well. और, अ, केशव ठीक है, अमन ठीक है, ओम शुक्ला ठीक है, युग ने ए नहीं लगाया है, ए लगा लो भाई युग, रेनू ठीक है। बीसी असल में फेस डायगोनल है तो इसको हम बोल देते हैं root two A, root two A का स्क्वायर प्लस में ए सी क्या है, ए सी तो एज है, ए स्क्वायर, तो यहाँ क्या हो जाएगा आपका two A square plus A square, और ये क्या हो जाएगा आपका थ्री ए स्क्वायर। तो ए सी ए बी स्क्वायर की वैल्यू आ गई थ्री ए स्क्वायर, तो ए बी की वैल्यू क्या आ गई आपकी रूट थ्री ए स्क्वायर, यानी A root three. This is your A root three, this is called body diagonal. अब बात आती है, कई टीचर कहते हैं नहीं भाई नहीं, बीसी निकाल के दिखाओ। बीसी निकालने के लिए हम इसका यूज कर लेते हैं इन ट्रायंगल बीडीसी। क्या कोई जीनियस बैठा हुआ है यहाँ पर जो मुझे बता दे कि ट्रायंगल बीडीसी में 90 डिग्री कहाँ पे है? देखो सिंपल सी बात, अगर आप, अ, इतना भी कर दोगे आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, इतने के भी, ठीक है। तो मैं तो उन टीचर्स की वजह से बोल रहा हूँ जो इलेबोरेट करवाते हैं चीज़ों को, तो ये समझ में आ जाए तो ठीक है, ना आ जाए तब भी ठीक है। क्या कोई जीनियस है जो बता सकता है मुझे? हम बीसी को निकालने की कोशिश कर रहे हैं, तो कोई मुझे बता सकता है? हालांकि सभी को पता है बीसी कितनी आएगी, अंडर रूट टू ए ही आएगी, but how can you calculate BC by using this triangle BDC? तो सबसे पहले मेरा क्वेश्चन है, आपको बताना है बीडीसी में 90 डिग्री कहाँ पर है। देखते हैं कितने फंसेंगे।
ओके पूजा गलत है, अमित ठीक है, ईशान ठीक है, केशव कह रहा है बी और डी के बीच में, यार ऐसे कैसे, मैं कह रहा हूँ बी डी सी में से एक ही है 90। बहुत बढ़िया अमन, नाइस, युग करेक्ट है, दिव्या गलत है, ललित कह रहा है सी बी के बिटवीन में, यार इतनी कंफ्यूजन है। नितिन करेक्ट है, बहुत बढ़िया, तनिष्क करेक्ट है, करेक्ट आंसर है डी, डी पर 90 है। अब, अब, अब आप कहोगे सर इसको कैसे समझें, तो मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल बता देता हूँ। बीसी को आपने क्या बोला, फेस डायगोनल। फेस डायगोनल क्या होता है? अभी थोड़ी देर पहले आपने देखा था फेस डायगोनल क्या था, हाइपोटेनिस था ना। और हाइपोटेनिस के फ्रंट वाला एंगल कौन सा होता है, 90 होता है यार। बीसी जो है ये फेस डायगोनल जो होता है, बॉडी डायगोनल जो होता है, ये क्या होते हैं, ये हाइपोटेनियस होते हैं यार। और इनके फ्रंट वाला एंगल, जैसे ए बी के फ्रंट वाला एंगल कौन सा हो गया, सी, ये 90 डिग्री है। बी, ए, बी सी के फ्रंट वाला एंगल कौन सा हो गया, डी, जिसको हम बोल सकते हैं B D C, angle B D C. कई बच्चों ने ये भी लिखा है, बहुत बढ़िया। तो ये 90 डिग्री है यार, सिंपल है, कहाँ बेवजह परेशान हो रहे हो। अपने रूम में ना जहाँ बैठे हुए हो आप, वहां पर ना चार कोने हैं फर्श पे, उसमें बना के देखो, एक को बी मान लो, एक को सी मान लो और एक को डी मान लो। When you will relate B and C, एक कोने से उसके अपोजिट कोने को आप, अ, बी सी मानोगे और किसी भी एक कोने को डी मानोगे, देन यू विल रियलाइज कि जो डी है वो 90 डिग्री है। मैं तो अपने रूम में बना पा रहा हूँ यार, आप भी बनाओ तो पता लगेगा कि डी 90 ही है। और अब इसमें आप बोल सकते हो कि B C square is equal to D C square plus में बी डी स्क्वायर। तो D C square you know very well, ये एज है, ये एज है, तो यहाँ पर बी सी स्क्वायर, ये B C square is equal to two A square, तो B C is equal to क्या हो जाएगा, root two A square, answer आ गया ए रूट टू। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ this is called face diagonal. B C की वैल्यू फेस डायगोनल है जो हमने यहाँ पुट कर रखी है, ठीक है ना, यहाँ पे क्लियर। अब आपको पता लग गया ये ए रूट थ्री है। अगर आप सिर्फ इतना भी करते हो एग्जाम में तो वो ठीक मा-, ठीक कर देंगे इसको, गलत नहीं करते इसको। अब बात आती है कि आपको पैकिंग एफिशिएंसी निकालनी है। फॉर्मूला पहले ही पता है, फॉर्मूला क्या है, packing efficiency is equal to volume of, कितने स्फीयर लिखूं भाई, बताइए कितने स्फीयर लिखूं? Volume of how many spheres? बहुत बढ़िया पूजा, केशव करेक्ट है, two spheres, volume of two spheres divided by volume of cube multiply by 100। तो यहाँ वॉल्यूम ऑफ टू स्फीयर क्या हो गया 2, यहाँ आ गया four by three pi r cube divide by h cube into 100। तो यहाँ पर आ जाएगा eight by three pi r cube. Okay, h की वैल्यू क्या है? ए और आर का रिलेशन ही तो बहुत इंपॉर्टेंट है ना। तो ए बी में कितने आर है? फोर आर, और ए बी की वैल्यू किसके बराबर है? ए रूट थ्री के बराबर भी है। तो A B is equal to A root three और ए बी की वैल्यू है फोर आर, तो ए रूट थ्री, तो ए और आर का रिलेशन क्या आ जाएगा? Four R by root three. This is your four R by root three, right. तो ये four R by root three जो भी आया है उसको यहाँ रखेंगे, four R by root three का whole cube multiply by 100 and your answer will be 68%. Clear? ये आपका आंसर 68% है। अब ये आंसर आ जाने के बाद, बाद आपको एक टेबल बनानी है जो कि हमने कल भी बनाई थी, और वो टेबल क्या थी, यहाँ नहीं है, यही होगी, ये टेबल थी हमारे सामने ही है कि simple centred, face centred, body centred में ए और आर का रिलेशन क्या होता है, A is equal to two R, A is equal to four R by root two, A is equal to four R by root three. और यहाँ सिंपल में पैकिंग एफिशिएंसी होती है 52.4, फेस सेंटर्ड में 74, बॉडी सेंटर्ड में 68%। अच्छा, फेस और बॉडी में ना कंफ्यूजन होती है, फोर आर फोर आर यहाँ भी है, यहाँ लेकिन रूट टू है, यहाँ रूट थ्री है, कौन सा छोटा होना चाहिए कौन सा बड़ा होना चाहिए, इसको थोड़ा सा भी गलत हो जाता है ना तो आ, आ, एग्जाम में नंबर कटते हैं। तो फेस हमारी पूरे बॉडी के अंदर जो हमारा फेस होता है ना वो छोटा होता है और पूरी बॉडी होती है वो बड़ी होती है। तो छोटा फेस है इसलिए छोटी वैल्यू 2, बड़ी बॉडी है तो इसलिए बड़ी वैल्यू 3, ऐसे कर सकते हैं रिलेट।